नमस्कार, मैं हूं साक्षी मुंबई, आप देख रहे हैं Devbhoomi Insider. रुक करते हैं आज की मुख्य खबरों की ओर। आम बजट पर बोले सीएम धामी, बजट लोगों की उम्मीदों पर उतरेगा खरा, उत्तराखंड को मिलेगा फायदा। प्रदेश में होंगी बारह सौ वित्तीय साक्षरता जागरूकता गोष्ठियां, चौबीस उत्कृष्ट किसान अध्ययन के लिए जाएंगे। नए भू कानून में निवेश और स्थानीय हितों के बीच संतुलन साधने की चुनौती, अगले हफ्ते होगी अहम बैठक। उत्तराखंड में सरोगेसी बोर्ड और राज्य स्तरीय प्राधिकरण का गठन जल्द, ए आर टी क्लिनिक भी खुलेंगे। प्रदेश के अड़तीस गैंगस्टरों की अड़तीस करोड़ की संपत्तियां होंगी जब्त, प्रशासन को भेजी रिपोर्ट। अब खबरें विस्तार से। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बुधवार को मोदी सरकार का नवा बजट पेश किया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बजट को लेकर कहा कि मैं पीएम मोदी को धन्यवाद देना चाहता हूं और देश के लोगों के सामने शानदार बजट पेश करने के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को बधाई देता हूं। ये बजट देश के साथ साथ दुनिया के लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरेगा। सहकारिता मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने कहा, प्रदेश में बारह सौ वित्तीय साक्षरता जागरूकता गोष्ठियां आयोजित की जाएंगी। इनके माध्यम से ग्रामीणों को सहकारिता विभाग और नाबार्ड की योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। राजपुर रोड स्थित निदेशालय में आयोजित विभाग की समीक्षा बैठक में मंत्री ने ये निर्देश दिए। राज्य सरकार के सामने प्रस्तावित नए भूमि संशोधन कानून में स्थानीय भूस्वामियों के हितों और विकास के लिए जरूरी निवेश के बीच संतुलन साधने की चुनौती खड़ी हो गई है। भू कानून के लिए गठित समिति ने उस भूमि को राज्य सरकार में समाहित करने की सिफारिश कर रखी है, जिसका तय समय सीमा में उद्देश्य के मुताबिक उपयोग नहीं हो पाया है। प्रदेश में राज्य स्तरीय सहायक प्रजनन तकनीकी अधिनियम यानी कि ए आर टी व सरोगेसी एक्ट को लागू करने के लिए बोर्ड और राज्य स्तरीय प्राधिकरण का गठन कर लिया गया है। राज्य में ए आर टी क्लिनिक व ए आर टी बैंक भी खुलेंगे, जिनके लिए एक दर्जन से अधिक आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। उत्तराखंड के अड़तीस गैंगस्टरों की अड़तीस करोड़ रुपए से ज्यादा की संपत्तियां जब्त की जाएंगी। ये संपत्ति उन्होंने अपराध कर अर्जित की है। इस संबंध में संबंधित जिला प्रशासन को पुलिस रिपोर्ट भेज रही है। इसके अलावा दो सौ पंद्रह गैंगस्टरों की संपत्तियों का आंकलन चल रहा है। जल्द ही जांच पूरी कर इनकी रिपोर्ट भी प्रशासन को भेजी जाएगी। चमोली जिला पंचायत अध्यक्ष रजनी भंडारी केस में उत्तराखंड हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है। कोर्ट ने धामी सरकार के आदेश पर रोक लगाते हुए रजनी भंडारी को चमोली जिला पंचायत अध्यक्ष पद पर बहाल कर दिया है। इसके साथ ही कोर्ट ने सरकार से पंचायती राज नियमावली का ठीक से पालन करने को कहा है। पौड़ी की बेटी अंकिता भंडारी को अभी तक न्याय नहीं मिल पाया है। इसी कड़ी में अंकिता के हत्यारे पुलकित आर्य के पिता विनोद आर्य आज बिना अनुमति के ही वनंतरा रिजॉर्ट में घुस गए। जब पूछा गया कि वहां आने की वजह क्या है तो वो मुंह छुपाए चलने लगे। मामले में पुलिस भी गोलमोल जवाब देती नजर आई। उत्तराखंड के देहरादून में पुलिस ने एक बड़े खेल का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने एक ऐसे गिरोह का Khulasa किया है जो दसवीं और बारहवीं फर्जी मार्कशीट तैयार करते थे। हालांकि इस गिरोह का मास्टरमाइंड अभी भी फरार है, जिसकी पुलिस को तलाश है। मास्टरमाइंड का एक डिग्री कॉलेज भी है। आरोपियों की फर्जी मार्कशीट की बदौलत कई लोग सरकारी नौकरी कर रहे हैं।
जोशीमठ में आए भूधसाव को लेकर राज्य से लेकर केंद्र सरकार तक चिंतित है। वहां स्थिति सामान्य करने व प्रभावितों के पुनर्वास को लेकर काम जारी है। इसी बीच विरोध प्रदर्शन भी बढ़ रहे हैं, जिसको लेकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट का कहना है कि जोशीमठ में माओवादी ताकतें सक्रिय हैं। वहीं सीएम धामी का कहना है कि जोशीमठ आपदा को लेकर कुछ लोग अलग एजेंडा चला रहे हैं, जो इस स्थिति में सही नहीं है। उत्तराखंड सरकार में कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत इंदिरा गांधी और राजीव गांधी को लेकर जो विवादित बयान दिया है, उस पर वो अभी भी कायम है। कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने कहा कि वो पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और राजीव गांधी की हत्या को शहादत नहीं मानते हैं। वहीं उनके इस बयान पर कांग्रेस ने आपत्ति जताई है। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे Devbhoomi Insider के साथ।
आज ही डाउनलोड करें Devbhoomi Insider app.